स्वागत है आपका किंग जी टेक में पारफुल स्मार्टफोन के लिए डिपैंड करते हैं पर यह तीन चीजे सबसे ज़्यादर जरूरी होती हैं तो भाई आज की इस वीडियो में मैं जो आपको तीन सबसे बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन के बारे में बताऊँगा उनमें आपको पारफुल प्रोसेसर सुपर लेवल की डिस्प्ले बड़ी बैटरी एंड सुपर हाई पर्फोर्मेंस मिलेगी तो चलिए भाई बिना टाइम को वेश्ट के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं स्वागत है आपका अपने सी यूट्यूब चर्में स्मार्टफोन है एंड गईज 10,000 के प्राइस पॉंट में यह स्मार्टफोन काफी चर्चाओं में भी रहा है तो गईज अब बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के स्पेक्स के बारे में तो भाई यहाँ पर आपको 6.5 इंच की HD प्लस वाली डिस्पले मिलेगी और सबसे अच्छी बात गईज यहाँ पर आपको 6000 मिलियंप्यार की बड़ी बैटरी दी गई है जिसको चार्ज करने के लिए इसके बोक्स में आपको 20 वोट का चार्जर मिल जाएगा और भाई काफी बड़ी बैटरी है जिससे आप काफी लंबे समयते गेमिंग कर सकते हों यानि कि यह स्मार्टफोन आपको लोंग टाइम गेमिंग एक्स्पिरियंस देगा बात करे सिक्यूर्टी फिचर्स की तो भाई यहाँ पर आपको बैक में डियर फिंगर प्रिंट सेंसर दिया हुआ है और भाई सबसे ची बात यह है जिन लोगों को स्टोक अंडरोड वाले समार्टफोन पसंद आते हैं यानि कि यहाँ पर आपको काफी अच्छी पर्फोर्मेंस मिलने वाली है सबसे अच्छी बात इसके बैक में आपको क्वार्ड कैमरे का सेट अप देखने को मिलेगा 48MP प्लस 8MP प्लस 2MP प्लस 2MP और फ्रंट में आपको 8MP का सेलफी कैमरा दिया हुआ है भाई इसके कैमरा की परफॉर्मेंस में तो काफी जबरदस्त है और काफी अच्छे फोटोस आप इसके दोनों कैमरों से के लिए कर सकते हो बात करें रेम स्टोर्ज की तो भाई यहाँ पर आपको 4GB की रेम डे 64GB का स्टोर्ज मिलता है जिसका प्राइस है 9500 रुपे और यह स्मार्टफोन उन यूजर्स के लिए सबसे बेस्ट रहेगा जिनको 10,000 की रेंज में एक बड़ी बैटरी वाला स्मार्टफोन चाहिए तो Moto G10 Power आपके लिए एक सूपर स्मार्टफोन रहेगा तो भाई अब बात कर लेते हैं हमारे सेकंड नंबर के स्मार्टफोन की और इसलिए मैं आपको सजेश्ट करूँ है Redmi 9 Power और भाई Redmi का यह स्मार्टफोन 10,000 के प्राइस पॉंट में काफी चर्चाओं में भी है और लोग इसी स्मार्टफोन को काफी पसंद भी कर रहे हैं और भाई यहां पर आप दो सीमुरे कलेक से Memory Card यूज़ कर सकते हो बात करे Security Features की तो भाई यहां पर आपको Side Mounted Fingerprint Scanner दिया हुआ है जो काफी Instantly Work करता है तो भाई अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसी स्मार्टफोन के कैमरा के बारे में तो भाई यहां पर आपको Back में 48 Megapixel के साथ Back में Quad Camera का सेटप देखने को मिलेगा और Front में आपको 8 Megapixel का Selfie Camera दिया हुआ है भाई इसके दोनों कैमरों की Quality काफी जबरदस्त है और काफी अच्छे फोटोज आप इसके दोनों कैमरों से के लिए कर सकते हो बात करें Performance की तो भाई यहां पर आपको Snapdragon 662 का चिपसेट देखने को मिलेगा जो काफी Powerful चिपसेट है जिससे आप काफी Upper Level की गेमिंग इजिली कर सकते हैं तो भाई अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसी स्मार्टफोन के RAM स्टोरज की जिसमें आपको बड़ी बैटरी मिल जाए और जो आपको सूपर परफोर्मेंस दे तो Redmi 9 Power आपके लिए एक बेस्ट स्मार्टफोन रहेगा तो भाई अब वीडियो में आगे बढ़े लेते हैं और बात करते हैं हमारे पहले नंबर के स्मार्टफोन की तो भाई हमारे इस लिश्ट में पहले नंबर पर आता है Poco M3 यह स्मार्टफोन Poco ने Poco M2 के सकसर के रूप में लौंच किया है और यह स्मार्टफोन मार्केट में काफी ज़्यादा बिक रहा है और आज के समय में 10,000 के प्राइस पॉंट में इस स्मार्टफोन की काफी चर्चा है बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेक्स के बारे में स्टार्ट करते हैं डिस्पले से तो भाई यहाँ पर आपको 6.53 इंच की Full HD Plus वाली डिस्पले मिलेगी बैटरी की तो भाई यहाँ पर आपको 6000 मिलियंप्यार की बैटरी मिलती है जिसको चार्ज करने के लिए 22.5 वोट का फास चार्जर दिया हुआ है भाई लोंग बैटरी है जिससे आप काफी लंबे समय तक केमिंग कर सकते हैं बात करें इसके कार्ड स्लोट की तो भाई यहाँ पर आपको तीन कार्ड स्लोट मिलते हैं यानि कि यहाँ पर आप 2 SIM और एक लेक्से मेमरी कार्ड यूज कर सकते हो और इसके मेमरी कार्ड को आप 512 जबित एक्सपेंट कर सकते हो जो काफी बड़ा storage हो जाता है और भाई यहाँ पर आपको studio speaker भी मिलते हैं यानि कि जब आप gaming करोगे तो आपको काफी upper level की audio quality मिलने वाली है और भाई always say Poco के सभी smartphone में आपको Poco का clean experience देखने को मिलता है जो इसी smartphone को और भी ज़ादा premium बना देता है तो भाई अब वीडियो में आगे बढ़े लेते हैं और बात करते हैं इस smartphone के camera के बारे में तो भाई इसके back में आपको 48 plus 8 plus 2 में अपसेल के साथ back में triple camera का setup देखने को मिलेगा और front में आपको 8 में अपसेल का selfie camera दिया हुआ है भाई इसके दोनों camera की quality काफी जबरदस्त है और काफी अच्छे photos आप इसके दोनों camera से क्लिक कर सकते हो भाई काफी detailed picture ये smartphone आपको click कर के देगा बात करे performance की तो भाई यहाँ पर आपको snapdragon 662 का processor देखने को मिलेगा जो काफी powerful chipset है और जिससे आप काफी अच्छी level की gaming कर सकते है बात करे RAM storage की तो भाई यहाँ पर आपको 6GB की RAM and 64GB का storage मिलता है जिसका price है 11,000 रुपे और यहाँ पर आपको 6GB RAM and 128GB का storage भी मिलता है जिसका price है 12,000 रुपे अब आप अपने budget के recording इन दोनों में से किसी भी एक storage वाले स्मार्टफोन को purchase कर सकते हो और भाई इसी स्मार्टफोन को लेने का सबसे बड़ा reason यही रहेगा अगर आपको 6GB RAM वाला स्मार्टफोन चाहिए तो Poco M3 आपके लिए एक best smartphone है और इसमें कोई सक्की बात नहीं है यह smartphone आपको बिल्कुल एक complete package देता है जिसे आप काफी upper level की gaming कर सकते हो तो भाई यह थे top 3 सबसे best gaming smartphone आपको कौन सा smartphone अच्छा लगा आप हमें comment में जरूर बता हैं अगर आपको कोई भी doubt हो किसी भी smartphone को लेकर तो भाई बे जीज़क आप हमें comment में पूछ सकते हैं तो भाई मैंने अपनी तरफ से पुरी कोचिस की है आपको एक एक point किलियर करने की उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत ज़्याद अच्छी लेगी होगी अगर वीडियो चलेगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हो अब मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तके जहन बंदे मातरम